मैं Vinod kenny आप सभी का मैजिक केयर इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल की तरफ से स्वागत करता हूं। आज ये जो मैं वीडियो लेके आया हूं ये सेकंड पार्ट है जो पैनल रिपेयरिंग से रिलेटेड। सो ये वीडियो एंड तक देखिएगा, इसमें आपको समझ में आएगा। डबल इमेज ना हो और वर्टिकल बार्स हो सिर्फ, तो आपको किस तरह से रिपेयर करना है। ये टीवी lcd tv है सोनी का, इसमें 32 इंच का जो पैनल है इसमें वर्टिकल बार्स है। देख लेते हैं इसे ठीक करने की सही तकनीक। कोई भी पैनल में दो साइड में गेट लाइंस होती है। ये जो मैंने मार्क करके बताया ये लेफ़्ट साइड की गेट सिग्नल्स हैं, लेकिन इस पैनल में राइट साइड की गेट सिग्नल्स में प्रॉब्लम थे। लेकिन हर बार ऐसा नहीं हो सकता है कि राइट साइड में प्रॉब्लम हो। कई बार ऐसा भी होता है कि हम सारी ट्रैक्स राइट की काट देते हैं, उसके बाद पिक्चर चले जाती है, तो हमें लेफ़्ट साइड की काटनी होती है। पहले आपको राइट साइड की जितनी कटी हुई ट्रैक्स है उसको जॉइंट करने के बाद लेफ़्ट साइड की सारी ट्रैक्स को कट करना होता है। सो ये थोड़ा लेंदी प्रोसीजर होता है बिकॉज इसमें कोई टिकॉन नहीं है, एफएफसी केबल्स नहीं है जिससे कि आप आइसोलेट कर पाए पैनल के अंदर जाने वाली जो गेट लाइंस है उसको टेप के थ्रू। यहाँ ट्रैक कट करना ज़रूरी होता है, इसलिए फर्स्ट आप जो भी सिंगल कॉफ वाली पैनल टॉप टिकॉन वाली देखते हैं तो उसमें राइट साइड की जो गेट लाइंस है उसको फर्स्ट कट करके देखना होता है। ना ठीक हो तो फिर लेफ़्ट साइड की ट्रैक्स को कट करना होता है। पहले आपको राइट साइड की सारी ट्रैक्स को जॉइंट करने के बाद। लकीली इस पैनल में हमने जो ट्रैक्स कट की थी वो राइट साइड की थी और इसे कट करने के बाद हमने देखा कि प्रॉब्लम सॉल्व हो गई थी। सो ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपकी राइट साइड की ट्रैक्स ख़राब हो। कई बार ऐसा भी होता है कि राइट साइड की ट्रैक्स आप कट काटते हैं, पिक्चर चले जाती है, तो आपको लेफ़्ट साइड की ट्रैक्स कट करनी पड़ती है। उससे पहले आपको राइट साइड की जो कटी हुई ट्रैक्स है उसको जॉइंट करना होता है। फ्रेंड्स, आपने देखा किस तरह से हमने राइट साइड की गेट लाइंस को कट करके प्रॉब्लम को सॉल्व किया। अगर जो ये मेरा वीडियो अच्छा लगा आपको तो लाइक कीजिए। अपने दोस्तों तक आप ये वीडियो भेजना चाहते हैं तो शेयर बटन का यूज़ कर सकते हैं, शेयर कीजिए इस वीडियो को। और अब तक मेरी चैनल सब्सक्राइब ना की हो तो सब्सक्राइब भी कर दें और साथ में बगल में घंटी का निशान है उसे भी दबा दें ताकि जो मेरे नए वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशन आपको देखने मिलेंगे और सबसे पहले मेरा वीडियो देख पाओगे। शुक्रिया दोस्तों ये पूरा वीडियो देखने के लिए। Thanks a lot, bye.